Good morning class. We are doing chapter number 13, the Nationalist Movement, and we have done the topic Jallianwala Bagh Massacre. तो ये सब हम कर चुके थे। रौलत एक्ट क्या था, क्यों ये अप्लाई हुआ था, क्यों लोगों ने इसका विद्रोह किया, इसके खिलाफ आंदोलन क्यों किए गए, और जिसके बीच में एक जलियांवाला बाग मसैकर भी हुआ, ये सब हम पढ़ चुके थे। अब जब ये प्रॉब्लम्स इंडिया में चल रही थी, साथ ही साथ पैरेलली एक और प्रॉब्लम आ गई। क्या हुआ कि उस टाइम देश में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रही थी। जैसे कि मैंने बताया फर्स्ट वर्ल्ड वॉर आपकी हुई थी 1914 टू 1918। तो जब ये वर्ल्ड वॉर हुई, ये दो टीम्स के बीच में हुई। तो खिलाफत मूवमेंट समझाने से पहले मैं थोड़ा सा बेस एक स्टोरी आपको बताऊंगी कि बैकग्राउंड में क्या हुआ था, क्यों ये मूवमेंट स्टार्ट हुई, इसके कारण क्या थे। तो होता क्या है कि इस फोटोग्राफ में आप देख रहे हो, ये मेरे नोट्स हैं खुद के। जो टर्की का हेड होता है उसे बोलते हैं खलीफा। टर्की का जो भी हेड बनता था उसे खलीफा बोलते थे, या फिर उसे कालिफ भी बोलते थे। तो इस इस वजह से इसका जो मूवमेंट का नाम है वो खिलाफत मूवमेंट पड़ा। और इसमें क्या था कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे खलीफा जो है टर्की के हेड थे, और जितने भी मुस्लिम थे, इंडियन मुस्लिम या पूरे वर्ल्ड के मुस्लिम, वो इन्हें अपना गुरु मानते थे। गुरु यानी कि अपना रिलीजियस गुरु मानते थे। तो क्या होता है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो होती है वो 1914 से लेकर 1918 तक होती है। इसमें दो टीम पार्टिसिपेट करती हैं, आप देख रहे हो easily, team A and team B. Team A में क्या होती है, सेंट्रल पावर्स। सेंट्रल पावर कौन कौन सी, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और टर्की, ये तीन एक तरफ होती हैं कंट्रीज। और टीम बी में होती हैं छः countries, Great Britain, France, Italy, Russia, Japan, USA. Okay, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में क्या होता है, टीम बी टीम ए को हरा देती है। साइड में लिखा है central powers defeated by team B. जब सेंट्रल पावर जो है वो हार जाती है टीम बी से, तो उसके बदले उसे एक समझौता करना पड़ता है जिसको बोलते हैं ट्रीटी। ट्रीटी को क्या बोलते हैं, जो एक समझौता होता है, जो उनसी हारने वाली टीम होती है हमेशा जीतने वाली टीम उससे अपनी शर्तें मनवाती है, तो उससे बोलते हैं ट्रीटी। तो एक ट्रीटी साइन होती है जिसको नाम दिया गया था इस्तानबुल अकॉर्ड। ठीक है, ये जो ट्रीटी साइन होती है इसमें क्या होता है, अब नीचे आ जाइए। इस्तानबुल अकॉर्ड में जो ट्रीटी का नाम था इस्तानबुल अकॉर्ड, इसका मतलब क्या था, इसमें क्या क्या शर्तें रखी गई थी। उन्होंने शर्त रखी कि उनकी टेरिटरीज ऑफ टर्की, जितनी भी टर्की की टेरिटरीज हैं, और वो टेरिटरीज कौन कौन सी थी, थ्रेस, स्मैरना और एनाटोली, ये तीन टेरिटरीज थी टर्की की। ये किसको दे दें, गिवन टू फ्रांस, ग्रीस और ब्रिटेन। ये तीन जो टेरिटरीज ये तीनों को दे दो। ये इस्तानबुल अकॉर्ड की ट्रीटी में लिखा हुआ था। लेकिन इसके कारण उनके जो खाली खलीफा थे उनकी काफ़ी डिसरिस्पेक्ट हो रही थी। डिसरिस्पेक्ट होने के कारण, डिसरिस्पेक्ट क्यों हो रही थी, क्योंकि ये जो तीन टेरिटरीज थी इसमें उनके क्या बने हुए थे इंस्टीट्यूशन, होली इंस्टीट्यूशन कह सकते हैं। होली इंस्टीट्यूशन मतलब जो इनके रिलीजियस से रिलेटेड होते हैं, जैसे दरगाह वगैरह होती है, तो इनके होली इंस्टीट्यूशंस बने हुए थे, बिल्डिंग्स बनी हुई थी। तो ये एक तरह से उनकी डिसरिस्पेक्ट हो रही थी उनके लीडर की। तो इसके खिलाफ लोगों ने बहुत ज़ोर से क्या किया, this led to Khilafat movement in India. तो इंडिया में जो मुस्लिम थे वो क्या चाह रहे थे, Indian Muslim do not want to destroy Turkey. वो टर्की को डिस्ट्रॉय होने नहीं देना चाहते थे, क्योंकि अगर टर्की बंट जाता, अगर टर्की फ्रांस, ग्रीस और ब्रिटेन में चला जाता, उनको मिल जाता ये हिस्सा, तो उनके जो धार्मिक स्थान थे, धार्मिक स्थल थे, वो भी उनके साथ चले जाते और वो लोग उन्हें तोड़ देते, उन्हें डिसरिस्पेक्ट करते। तो इसलिए ये मूवमेंट जो है खिलाफत मूवमेंट चलाई गई थी। ओके, अब आपको अच्छे से समझ आया होगा क्योंकि मैंने पूरी स्टोरी आपको बताई है पीछे की। अब हम बुक में से पढ़ेंगे anti British movements, Khilafat movement. After the First World War, Britain imposed humiliating terms on the ruler of Turkey, who was also the Caliph of Islam. This angered the Indian Muslim. They started the Khilafat movement in 1919 under leaders such as Shaukat Ali and Muhammad Ali, जिनको कि अली ब्रदर्स बोला जाता है, and Abdul Kalam Azad. Tilak and Gandhiji joined the Khilafat activist. Hindus and Muslims together participated in this movement and the non-cooperation movement which soon followed. अब क्या वही चीज़ है जो मैंने आपको बताई कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद ब्रिटेन ने काफ़ी सारी ऐसी शर्तें रख दी टर्की के रूलर पे जो कि ठीक नहीं थी, जिसके कारण इंडियन मुस्लिम्स को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने 1919 में एक खिलाफत मूवमेंट चलाई, एक आंदोलन चलाया खिलाफत के नाम से। और इसके लीडर कौन थे? शौकत अली और मोहम्मद अली। इनको अली ब्रदर्स भी बोला जाता है और इनके साथ अब्दुल कलाम आज़ाद भी थे। उसके बाद गांधी जी और गंगाधर तिलक जी ने भी इनकी इस मूवमेंट को ज्वाइन किया। बहुत से हिंदू और मुस्लिम दोनों ही इसमें पार्टिसिपेट, दोनों ने पार्टिसिपेट करा, क्योंकि ये मेनली मुस्लिम का मुद्दा था, लेकिन हिंदूज में, हिंदूज ने भी इसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट करा। और उसके बाद क्या हुआ, in 1920 Gandhi ji started the non cooperation movement, urging Indians not to cooperate with the British. It had the following aims: to redress the wrongs done to Punjab and Turkey, to attain Swaraj for the people of India by all legit, legitimate and peaceful means. अब इसका कारण क्या निकाला गांधी जी ने, उन्होंने उन्होंने 1920 में एक नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चला दी। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट नाम से पता चलता है कि इंडियंस, जितने भी इंडियंस हैं वो ब्रिटिशर्स के साथ बिल्कुल भी कॉपरेट ना करें, उनका बिल्कुल भी काम ना करें, उनके कपड़े ना पहने, उनके कुछ ना करें, उनके उनके साथ बिल्कुल भी कॉपरेट मत करो। और इसका फॉलोइंग, इसके एम्स क्या थे इस मूवमेंट के, यानी कि ये मूवमेंट क्यों करी गई गांधी जी के द्वारा। वो चाहते थे कि पंजाब और टर्की में जो भी इन्होंने बुरा किया है वो ये रियलाइज़ करें और अपनी टर्म्स वापस लें, और वो स्वराज की भावना सारे लोगों के बीच में जगाना चाहते थे। ठीक है, अब मेथड क्या थे? नॉन कॉपरेट बोल तो दिया गांधी जी ने कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चलानी है। अब इसको चलाएँगे कैसे, क्या क्या करना है, क्या नहीं करना है, वो सब मेथड्स में आएगा। ओके, स्टार्ट करते हैं। The non cooperation movement aimed to disrupt normal life and bring the British administration to a standstill. The first method is it was to proceed in stages beginning with the renunciation of titles Indians had received from the British. Gandhiji returned his Kaisar Hind medal with Tagore and Subramaniam Iyer had already returned their titles. तो गांधी जी ने कहा कि सबसे पहले हमें जो इन्होंने टाइटल्स दिए हैं, हम इंडियंस को जो इन्होंने सम्मान के तौर पे हमें जो टाइटल्स दिए हैं, हम वो वापस कर दें ब्रिटिशर्स को। तो गांधी जी को टाइटल मिला था केसर हिंद का, इन्होंने वो टाइटल रिनाउंस कर दिया, यानी कि वापस कर दिया। और रविंद्रनाथ टैगोर जी और सुब्रमण्यम ऑलरेडी अपने टाइटल वापस कर चुके थे। मैंने बताया था ना कि रविंद्रनाथ टैगोर जी को नाइटहुड का टाइटल मिला था, जो कि उन्होंने जलियांवाला बाग मसैकर के, बाग मसैकर के बाद क्या किया था, रिनाउंस कर दिया था, ब्रिटिशर्स को वापस कर दिया था। Next method is student were asked to boycott educational institute run by British. Indigenous institutions such as Jamia Millia Islamia and Kashi Vidyapeeth were set up. People were asked to boycott foreign goods. Huge bonfires were lit to burn foreign goods. Next is people refused to cast their votes when elections were held to elect representative to the legislature. Lawyers boycotted courts. Strikes and hartal took place all over the country. Next is a campaign for non-payment of taxes was started at the stage of uh, movement. Uh, Bardoli in Gujarat was chosen as the first state where taxes would not be paid. अब क्या था कि स्टूडेंट्स को मना कर दिया कि वो किसी भी ब्रिटिश के एजुकेशन इंस्टीट्यूट में नहीं जाएँगे, ना स्कूल में जाएँगे, उनको पूरी तरह से बॉयकॉट कर दो और अपने इंस्टीट्यूशंस, अपने विश्वविद्यालय और स्कूल खुद के खोलो, वहाँ पे पढ़ो। उसके बाद पीपल को बोला गया कि जितना भी विदेशी सामान आता है उसको भी बॉयकॉट करो। लोगों ने जो फॉरेन गुड्स थे, जो कपड़े थे, उनको जलाना शुरू कर दिया और जो सामान था जो कि विदेशी था उनको भी जला दिया। फिर तीस चौथे पॉइंट में बताया इन्होंने कि पीपल, जो लोग थे उन्होंने ये भी रिफ्यूज़ कर दिया कि हम वोटिंग भी नहीं करेंगे, हम इलेक्शन नहीं होने देंगे, क्योंकि उस टाइम रिप्रेजेंटेटिव को चुनने, चुनाव करने के इलेक्शंस हो रहे थे। जो लॉयर्स थे, जो वकील थे, उन्होंने कोर्ट्स में जाना बंद कर दिया और वो बाहर धरने और हड़ताल पे बैठ गए। सारी देश में धरने और हड़तालें होने लगी। और जो लास्ट पॉइंट है इसमें क्या किया कि एक कैंपेन चलाया, एक मुहिम चलाई कि कोई भी टैक्स नहीं भरेगा जब तक कि हमारी मांगे पूरी नहीं होती। तो सबसे पहला जो स्टेट है जहाँ पर टैक्स नहीं दिया गया था वो कौन सा था? गुजरात में बारदोली स्टेज थी, स्टेट थी जहाँ पर टैक्स नहीं दिया गया था। उसके बाद the movement was a great success. Schools and college were deserted. The British government continued with repressive measure and arrest almost thirty thousand people in Its Ahmedabad session held in 1921 under Hakim Ajmal Khan, the Congress decided to continue the movement until the Punjab and Khilafat grievance uh, were redressed and Swaraj was attained. Gandhiji advocated the spinning of khadi and asked all the Indians to wear it by boycotting British-made clothes. And he urged Indian men and women to spend some time each day spinning khadi in support of the non-cooperation movement. He, however, emphasized that the entire movement should remain peaceful. However, the movement failed to remain non-violent. अब क्या हुआ कि ये मूवमेंट जो है काफ़ी सक्सेसफुल हुई। जो स्कूल्स और कॉलेजेस थे वो सारे बंद हो गए, कोई भी वहाँ नहीं जाता था। और जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो लोगों को गिरफ्तार करने लगी। तीस हज़ार से ज़्यादा लोग उस टाइम गिरफ्तार हो चुके थे। अहमदाबाद में एक सेशन हेल्ड किया गया 1921 में, जिसके हेड कौन थे? हकीम अजमल खान, जो कि कांग्रेस ने डिसाइड किया था। और उन्होंने डिसाइड किया कि हम जब तक स्वराज नहीं मिल जाता तब तक हम ये आंदोलन नहीं छोड़ेंगे। गांधी जी ने इसके साथ साथ खादी को प्रमोट किया और चरखे को प्रमोट किया कि जो ब्रिटिश के बनाए हुए कपड़े हैं उनको बॉयकॉट करो और विदेशी कपड़ों को बॉयकॉट करो और ख़ुद के बनाए हुए कपड़े जो खादी से बनेंगे चरखे पे बनाओ और उसे पहनो। और बोला कि वुमेन्स थोड़ा थोड़ा टाइम हर दिन निकाल के इस नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में इस तरह हिस्सा ले सकती हैं कि वो जो चरखे पर लोगों के खादी यूज़ करके उसके कपड़े बनाए जाएं। Okay, next is withdrawal of the movement. Withdrawal of the movement में क्या था कि ये मूवमेंट वापस क्यों ले ली गई? तो क्या हुआ, गांधी जी ने इसको नॉन वायलेंट मूवमेंट के यानी कि शांतिपूर्वक तरीके से वो हड़ताल कर रहे थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे और आंदोलन कर रहे थे। लेकिन उन 5 फरवरी 1922 में गोरखपुर में चौरा चौरी एक जगह है जहाँ पर एक इंसिडेंट हुआ जहाँ पर लोग मारपीट पर उतर आए। क्या हुआ कि जब कुछ पुलिस वालों ने कुछ लोगों को डराया धमकाया और उन पर गोली चलाई तो उन लोगों ने गुस्सा होकर पुलिस स्टेशन को ही जला दिया, जिसके कारण 22 पुलिस वालों की डेथ हो गई। वो वहीं के ऑन the spot उनकी डेथ हो गई। तो गांधी जी इस मूवमेंट को नॉन वायलेंट तरीके से चला रहे थे, यानी कि बिना किसी हिंसा के चलाना चाहते थे। जब उन्हें इस इंसिडेंट के बारे में पता चला कि उनके इंडियंस लोगों के द्वारा इतनी बुरी हरकत की गई है, तो उन्होंने इस मूवमेंट को विड्रॉ कर लिया और ये मूवमेंट वहीं पर ख़त्म कर दी। और उसके बाद गांधी जी को 10 मार्च 1922 को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अरेस्ट कर लिया और उन्हें 6 साल की सज़ा हो गई। अब बात करते हैं इसकी इम्पोर्टेंस की कि ये non cooperation movement Indian national movement के लिए इम्पोर्टेंट क्यों थी। पहला पॉइंट है कि ये जो मूवमेंट थी ये काफ़ी ज़्यादा बड़े पैमाने पे देखी गई थी। मास लोग, मास मतलब यानी कि जैसे मास कम्युनिकेशन होता है ना, बहुत ज़्यादा, ज़्यादातर लोगों तक फैलाना, तो ये हर हर जगह, ये हर कंट्री में ये बात फैल चुकी थी। और जो ये जो सेकंड पॉइंट में क्या लिखा है, ये जो मूवमेंट है ये जो रिमोट एरियाज थे, विलेजेस थे, जो बहुत कोनों कोनों में कहीं जाके बसे हुए थे, वहाँ तक भी इसकी जो गूंज है वो सुनाई दी।
And the third one is जो हिंदू मुस्लिम थे वो भी इकट्ठे हो गए, जिसकी वजह से इंडिया को एक अलग ही मजबूती मिली।